Good morning everyone, welcome to civil services study practice set number ये three zero three eight S series R O A R O के लिए चल रही है। प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम जीएस के प्रश्नों पर, उसमें भी ज्योग्राफी के क्वेश्चन पर। तो ट्वेंटी प्रश्न है इसमें। इस टेस्ट सीरीज़ की Playlist बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर तीन सौ तीन तक पहुँच सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसका। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टेस्ट। पहला प्रश्न दो स्टेटमेंट वाला। देखिए, पृथ्वी के दोनों गोलार्ध में चक्रवात आते हैं। ये उत्तरी गोलार्ध है, ये दक्षिणी गोलार्ध है। चक्रवात आते हैं उत्तरी गोलार्ध में भी, दक्षिणी गोलार्ध में भी, और प्रति चक्रवात इसका उल्टा होता है, चक्रवात का वो भी दोनों गोलार्धों में आता है, उत्तरी गोलार्ध में भी और दक्षिणी गोलार्धों में भी। तो प्रति चक्रवात के ऊपर यहाँ एक प्रश्न है। पहला स्टेटमेंट है, प्रति चक्रवात स्थितियाँ शीत ऋतु में तब बनती हैं जब वायुमंडलीय दाब उच्च होता है और वायु ताप निम्न होता है। और दूसरा स्टेटमेंट है, उत्तर भारत में शीतकालीन वर्षा पश्चिमी विक्षोभ के कारण होती है। कौन सा सही है इसमें? देखिए, हमेशा याद रखिएगा, चक्रवात या साइक्लोन जो है वो निम्न दाब का क्षेत्र होता है, तो प्रति चक्रवात उसका उल्टा हो गया, वो उच्च दाब का क्षेत्र होगा, तो सही हो गया पहला स्टेटमेंट। और वायु ताप होता है इसमें निम्न, ये भी ठीक है, तो पूरा का पूरा ठीक है। बाकी कई बार हमने चर्चा की है, उत्तर भारत में जो शीतकालीन वर्षा होती है वो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस यानी पश्चिमी विक्षोभ के कारण होती है, तो सही हो गया दूसरा भी स्टेटमेंट। दोनों के दोनों सही है, सी है इसका आंसर। प्रति चक्रवात यानी एंटी साइक्लोन स्थितियाँ शीत ऋतु में तब बनती हैं जब वायुमंडलीय दाब उच्च होता है। अगर यहाँ निम्न होता तो गलत हो जाता, और वायु ताप निम्न होता है, तो पहला वाला सही हो गया। बाकी उत्तर भारत में शीतकालीन वर्षा वेस्टर्न डिस्टर्बेंस यानी पश्चिमी विक्षोभ के कारण होती है, तो दूसरा वाला भी सही हो गया। ये नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप फुल टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हैं आर ओ आर ओ की। अब क्वेश्चन नंबर टू भी पश्चिमी विक्षोभ से रिलेटेड है। भारत के उत्तर पश्चिमी मैदान में पश्चिमी विक्षोभ से जाड़े में यानी सर्दियों में होने वाली वर्षा की मात्रा कम से कम होती जाती है। पूर्व से पश्चिम की ओर, पश्चिम से पूर्व की ओर, उत्तर से दक्षिण की ओर, दक्षिण से उत्तर की ओर। देखिए, पश्चिमी विक्षोभ उठते हैं मेडिटेरियन सी में, फिर भारत की तरफ बढ़ते हैं वो, तो ये जो क्षेत्र है यहाँ वर्षा सबसे अधिक होगी, जैसे कि राजस्थान हो गया, सर्दियों में होने वाली वर्षा की बात हो रही है, पश्चिमी उत्तर प्रदेश हो गया, तो ये इस इलाके में सर्वाधिक होगी और पूरब की तरफ जाते हुए कम होती जाएगी। तो पश्चिम में सर्वाधिक होगी और उत्तर पूर्व की तरफ जाते हुए कम होती जाएगी, तो पश्चिम से पूर्व की ओर कम होती जाती है, तो बी सही है।
पश्चिमी विक्षोभ भूमध्य सागर क्षेत्र में उत्पन्न होते हैं, जो कि भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिमी हिस्से में सर्दियों में होने वाली वर्षा का कारण बनते हैं। और भारत के उत्तर पश्चिमी मैदान में पश्चिमी विक्षोभ से जाड़े में होने वाली वर्षा की मात्रा क्रमशः पश्चिम से पूर्व की ओर घटती जाती है। ठीक है। तीसरा प्रश्न दो स्टेटमेंट वाला है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। उड़ीसा जो है, उड़ीसा चक्रवात, बाढ़ और सूखा तीनों ही प्राकृतिक आपदाओं से प्रभावित राज्य है। उत्तर प्रदेश का जो पूर्वी क्षेत्र है वो सर्वाधिक बाढ़ से प्रभावित है। पहला तो सही है और दूसरा वाला भी सही है, ये दोनों के दोनों सही हैं। उत्तर प्रदेश का पूर्वी क्षेत्र सर्वाधिक बाढ़ प्रभावित है। नंबर फोर पर आ जाइए, Inter tropical convergence zone I T C Z एक निम्न वायुदाब पेटी स्थित है कहाँ पर? व्यापारिक एवं पछुआ हवाओं की पेटी के मध्य, पछुआ और ध्रुवीय हवाओं की पेटी के मध्य, ध्रुवों के सीमावर्ती क्षेत्र में या इक्वेटर पर, भूमध्य रेखा पर। देखिए I T C Z होता है इक्वेटर पर। डी है इसका आंसर। पाँच अक्षांश ऊपर और नीचे, उत्तरी और दक्षिणी दोनों गोलार्ध में। इंटरट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन विषुवतीय अक्षांशों में विस्तृत गर्त एवं निम्न दाब का क्षेत्र होता है। यहीं पर उत्तर पूर्वी और दक्षिण पूर्वी व्यापारिक पवनें आपस में मिलती हैं। व्यापारिक पवनें यानी ट्रेड विंड। चेरापूंजी निम्नलिखित में से किस पहाड़ी में स्थित है? नागा पहाड़ी, गारो पहाड़ी, खासी पहाड़ी, मिकिर पहाड़ी। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। यह है खासी पहाड़ी, सी है इसका आंसर। चेरापूंजी विश्व में सर्वाधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में गिना जाता है। खासी पहाड़ी के दक्षिण में स्थित है और इससे भी ज़्यादा वर्षा होती है मासिनराम में, वो भी मेघालय में ही है। नंबर सिक्स पर आ जाइए। दो कथन है यहाँ पर, बताएँगे कि कौन सा सही होगा इसमें। काली मिट्टी को स्थानीय रूप से रेगुर या कपास मिट्टी कहा जाता है और भारत में इस मिट्टी का विस्तार मुख्यतः महाराष्ट्र, पश्चिमी मध्य प्रदेश और गुजरात राज्यों में मिलता है। बिल्कुल काली मिट्टी या रेगुर सॉइल या काली कपासी मिट्टी भी इसको कहा जाता है। महाराष्ट्र, पश्चिमी मध्य प्रदेश, गुजरात, दोनों के दोनों कथन सही हैं। सी है इसका आंसर। काली मिट्टी को स्थानीय रूप से रेगुर सॉइल या कपासी मिट्टी या उष्णकटिबंधीय चरनोजम आदि अलग अलग नामों से जाना जाता है। भारत में इस मिट्टी का विस्तार मुख्यतः महाराष्ट्र और साथ ही पश्चिमी मध्य प्रदेश, गुजरात आदि राज्यों के लगभग पाँच दशमलव चार छः लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र पर मिलता है।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, लावा मिट्टियाँ निम्नलिखित में से कहाँ पाई जाती हैं? मालवा पठार, शिलांग पठार, छत्तीसगढ़ मैदान, सरयू पार मैदान। कहाँ पाई जाती हैं लावा मिट्टियाँ? मालवा पठार में, ऑप्शन नंबर सी है इसका आंसर। पश्चिमी भारत की काली मिट्टी का निर्माण लावा से हुआ है, इसलिए इसे लावा मिट्टी भी कहते हैं और मालवा का पठार इसी दक्कन ट्रैप की काली मिट्टी क्षेत्र के अंतर्गत आता है। क्वेश्चन नंबर एट है, निम्नलिखित कथनों में से कौन से कौन लेटराइट मिट्टियों के लिए सही नहीं है पूछ रहा है। वे आर्द्र अपक्षालित प्रदेशों की मिट्टियाँ हैं, उनकी उर्वरता कम होती है, उनमें चूना पत्थर प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। उपरोक्त में से कौन सा सही नहीं है? गलत स्टेटमेंट बताना है। चूना पत्थर प्रचुर मात्रा में पाया जाता है लेटराइट मिट्टियों में, या उर्वरता कम होती है उनकी? उर्वरता तो उनकी कम होती है लेटराइट मिट्टियों की, ये बात तो सही है। वे आर्द्र अपक्षालित प्रदेशों की मिट्टियाँ, ये भी ठीक है। उनमें चूना पत्थर प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, ये बात गलत है। और यही आंसर हो गया अपना। देखिए, लेटराइट मिट्टी में नाइट्रोजन, फास्फोरस, फास्फोरिक अम्ल, पोटास, चूना और कार्बनिक तत्वों की कमी पाई जाती है, इसलिए सी गलत है और वही आंसर है। बाकी कम उपजाऊ होती हैं ये मिट्टियाँ, आर्द्र प्रक्षालित प्रदेशों की मिट्टियाँ हैं। जलोढ़ मिट्टी या एलुवियल सॉइल के बारे में कौन सा कथन सही है? तो तीन में से केवल एक ही सही होगा यहाँ पर। चार कथनों में से सही कथन को चुनिए, तो तीन गलत हैं यहाँ पर, केवल एक ही करेक्ट है। यह मिट्टी भारत के कुल भूभाग के करीब चौदह प्रतिशत हिस्से में पाई जाती है। इस मिट्टी में फास्फोरिक अम्ल भरपूर मात्रा में पाया जाता है। यह मिट्टी रेह, दूर, चोपन जैसे नामों से जानी जाती है। यह मिट्टी उपजाऊ नहीं होती। देखिए, जलोढ़ मिट्टी या एलुवियल सॉइल भारत में सबसे पाई जाने वाली, सबसे अधिक पाई जाने वाली मिट्टी है, तो चौदह प्रतिशत से तो अधिक ही होगी ये, इसलिए गलत है पहला स्टेटमेंट। यह मिट्टी उपजाऊ होती है, यहाँ लिखा नहीं होती है तो यह भी गलत है। यह मिट्टी रेह, दूर, चोपन आदि नामों से नहीं जानी जाती, वो अम्लीय मिट्टी जानी जाती है। फास्फोरिक अम्ल प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, केवल दूसरा वाला ही सही है यहाँ पर। देखिए, जलोढ़ मिट्टी या एलुवियल सॉइल पोटास, फास्फोरिक अम्ल, चूना और जैव पदार्थों की प्रचुर मात्रा इसमें पाई जाती है, परंतु नाइट्रोजन और ह्यूमस की कमी इसमें होती है। तो बी वाला स्टेटमेंट सही हो गया। यह सर्वाधिक उपजाऊ होती है, डी वाला स्टेटमेंट कह रहा है कि नहीं होती है, तो वो गलत हो गया। अम्लीय मिट्टी को स्थानीय रूप से रह, थुर, चूपन, ऊसर, कल्लर आदि नामों से जाना जाता है, ना कि जलोढ़ मिट्टी को, तो सी वाला गलत हो गया और ए वाला भी गलत हो गया, क्योंकि जलोढ़ मिट्टी या एलुवियल सॉइल देश के लगभग तैंतीस दशमलव पाँच प्रतिशत भागों के लगभग ग्यारह लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में विस्तृत है, जो कह रहा था केवल चौदह प्रतिशत है।
क्वेश्चन नंबर दस है, निम्नलिखित में से भारत में सबसे अधिक उपजाऊ मृदा कौन सी है? तो जलोढ़ मिट्टी ही है, एलुवियल सॉइल। दो प्रकार की होती है, खादर और बांगर, कई बार हमने चर्चा की है। देखिए, जलोढ़ मिट्टी एलुवियल सॉइल भारत की सबसे अधिक उपजाऊ मृदा है, इसमें नाइट्रोजन की कम मात्रा होती है और जलोढ़ मृदाएँ मूलतः हिमालय के निक्षेपों से बनी है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, निम्नलिखित में से मिट्टी का कौन सा वर्ग भारत में सबसे सर्वाधिक क्षेत्रफल पर फैला हुआ है? देखिए, प्रश्न पूछने का जो तरीका है वो चेंज हुआ है, बाकी उत्तर जो रहेगा उसका सेम ही रहेगा। नदियों द्वारा लाई गई मिट्टी को जलोढ़ मिट्टी कहते हैं। राष्ट्रीय मृदा सर्वेक्षण में भूमि उपयोग नियोजन ब्यूरो की नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार जलोढ़ मृदा यानी एलुवियल सॉइल देश के लगभग तैंतीस दशमलव पाँच प्रतिशत भागों के लगभग ग्यारह लाख वर्ग हेक्टेयर क्षेत्रों में विस्तृत हैं। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। करेवा मृत्तिका जो जाफरान के उत्पादन के लिए उपयोगी है पाई जाती है। केसर का एक स्थानीय प्रकार है जाफरान। बहुत पूछा गया सवाल एग्जाम में ये। और कश्मीर इसका उत्तर है, कश्मीर हिमालय ए। जाफरान यानी केसर की खेती के लिए कश्मीर घाटी प्रसिद्ध है, जो करेवा मिट्टी में उपजाई जाती है और यह ताज़े जल द्वारा जमा की गई मिट्टी है। सामान्य फसलें उगाने के लिए उर्वर जो भूमि होती है उसका पीएच मान कितने होना चाहिए? देखिए, तीन चार तो बहुत अम्लीय हो जाएगा और सात से अगर ऊपर है तो ज़्यादा क्षारीय हो जाएगा, तो छः से सात सी है इसका आंसर सबसे सटीक सही। मिट्टी का पीएच मान कम होना मिट्टी की अम्लीयता को तथा पीएच मान अधिक होना उसकी क्षारीयता को बताता है। अधिक अम्लीय या अधिक क्षारीय मिट्टी सामान्य फसलों के लिए उपयुक्त नहीं होती। सामान्य फसलें उगाने के लिए मिट्टी का पीएच कितना होना चाहिए? छः से सात के बीच में। नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। भारत में लवणीय मृदाएँ का सर्व लवणीय मृदा का सर्वाधिक क्षेत्रफल निम्नलिखित में से किसमें है? ये तो लवणीय करके पूछ लिया इन्होंने, क्षारीय करके पूछ ले तो। भारत में लवणीय मृदा का जो सर्वाधिक क्षेत्रफल है वो है गुजरात में, और भारत में क्षारीय मृदा का सर्वाधिक क्षेत्रफल एरिया पूछ ले तो वो है उत्तर प्रदेश में। देखिए, भारत में लवणीय मृदा का सर्वाधिक क्षेत्रफल गुजरात में है और भारत में क्षारीय मृदा का सबसे अधिक क्षेत्रफल उत्तर प्रदेश में, दोनों को याद रखिएगा। पंद्रहवां प्रश्न है, सर्वाधिक तटीय अपरदन निम्नलिखित में से किससे होता है? मोस्ट कोस्टल इरोजन जो होता है वो किससे होता है? सुनामी लहरों से, धाराओं से, ज्वार भाटा से या सागरीय लहरों से? सुनामी तो कभी कभार आती है, लेकिन जो लहरें हैं वो कंटिन्यूअसली कटाव करती रहती हैं, जो सागरीय लहरें हैं। ए है इसका आंसर।
सागर के तटीय भूभाग पर सागर की लहरें यानी जो ओशियन वेव्स होती हैं वो निरंतर आक्रमण करती रहती हैं। समुद्र तल से ऊपर उठने वाले भाग लहरों द्वारा अपरदित होकर क्रमशः नष्ट हो जाते हैं। नंबर सिक्सटीन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सी नदी गंगा नदी में बाईं ओर से नहीं मिलती? बाईं ओर से नहीं मिलती तो दाहिने ओर से मिलती होगी वो। गोमती बाईं ओर से, घाघरा बाईं ओर से, कोसी बाईं ओर से, लेकिन सोन नदी दाहिनी ओर से मिलती है, तो यही आंसर है डी। गोमती नदी, घाघरा नदी, कोसी नदी गंगा में बाईं ओर से मिलने वाली सहायक नदियाँ, जबकि सोन नदी दाहिनी ओर से मिलने वाली सहायक नदी है। सोन नदी मध्य प्रदेश के अमरकंटक से निकलकर गंगा नदी से पटना के निकट मिलती है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर आ जाइए। भारत के दक्कन के पठार पर बेसाल्ट निर्मित लावा शैलों का निर्माण हुआ है। क्रिस्टेशियस युग में, प्लीस्टोसीन युग में, कार्बोनिफेरस युग में, मायोसीन युग में। क्रस्टेशियस युग, ऑप्शन नंबर ए। देखिए, दक्कन के पठार का निर्माण क्रस्टेशियस युग की ज्वालामुखी क्रिया द्वारा हुआ है। यहाँ लावा के निक्षेप 2000 मीटर से अधिक गहरे हैं। इस पठार का आधार प्राचीन रवेदार शैलों से निर्मित है और इन शैलों के अपरदन से काली मृदा का निर्माण हुआ है, जिसको काली कपासी मिट्टी या रेगुर सॉइल के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर आ जाइए। महासागरीय नितल का सबसे विस्तृत भाग निम्नलिखित में से कौन सा? सबसे विस्तृत महासागरीय ढाल, गहरे सागरीय मैदान, महासागरीय मग्न तट, महासागरीय गर्त। और ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यूपीएससी सिविल सेवा तक में पूछा गया है। इसका उत्तर है गहरे सागरीय मैदान सबसे विस्तृत भाग है महासागरीय नितल का। देखिए, महासागरीय नितल का सबसे विस्तृत भाग गहरे सागरीय मैदान है। महासागर संरचना का क्रम किनारे से इस प्रकार है। मान लीजिए ओशियन अगर किनारे से देखें तो सबसे पहले महासागरीय मग्न तट आएगा, ये पृथ्वी की तरफ हम जा रहे हैं, धरातल की तरफ, फिर आएगा महासागरीय ढाल, उसके ऊपर महासागरीय गर्त और गहरे सागरीय मैदान, ये वाला, और सागर रह गया ये महासागर। तो इसको पूछ भी लेता है इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग करके, ठीक है, महासागर से धरातल की ओर, धरातल से महासागर की ओर आते हुए, तो वो और टफ हो जाएगा वो प्रश्न। ग्रेनाडा निम्नलिखित में से किसमें स्थित है? ग्रेनाडा, ग्रेनाडा है कैरिबियन सागर में, और कॉन्टिनेंट पूछ ले तो नॉर्थ अमेरिका होगा।
देखिए, ग्रेनाडा एक द्वीपीय देश है। यह कैरेबियन सागरीय क्षेत्र में अवस्थित है। इसकी राजधानी है सेंट जॉर्ज और भौगोलिक रूप से यह उत्तरी अमेरिका का भाग है। ये बोनस अंक वाला प्रश्न है और मोस्ट इंपॉर्टेंट है और हमेशा एवरग्रीन रहेगा, कभी भी पूछा जाएगा यह प्रश्न। भारत में निम्नलिखित में से कितने प्रदेशों से होकर कर्क रेखा गुजरती है? कर्क रेखा यानी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर या साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा, यह भारत के लगभग बीस से होकर गुजर जाती है और भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। प्रश्न पूछने के तरीके कई हैं, ठीक है, ऐसे पूछ लेगा या उन राज्यों को चार विकल्प देकर पूछ लेगा किससे नहीं गुजरती। अधिकतर बिहार और उत्तर प्रदेश ही रखता है उसमें, और बाकी स्टेटमेंट बनाकर पूछ लेगा, ठीक है, तीन चार राज्य रख देगा एक एक स्टेटमेंट में एलिमिनेट करा लेगा। आठ राज्यों से होकर गुजरती है ये। कर्क रेखा है साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा या ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। कौन कौन से हैं वो? गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, और इसी क्रम में याद रखिएगा। तो ये ट्वेंटी प्रश्न थे, इसमें इंडिया और वर्ल्ड की ज्योग्राफी के बीस इंपॉर्टेंट प्रश्न, इनकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा। इन सभी की आप फुल टेस्ट पीडीएफ सीरीज प्राप्त कर सकते हो पेड Telegram ग्रुप से जुड़कर। ये नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके सब्सक्राइब रखेगा Civil Services Study चैनल को। धन्यवाद।